हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं रोहित मिश्रा आप सभी को अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूँ। आज स्टूडेंट्स कृषि सामान्य अध्ययन के अंतर्गत जो टॉपिक होगा, जो मैं आज आपको टॉपिक पढ़ाने जा रहा हूँ, वो है मिल्क प्रोडक्शन यानी दुग्ध उत्पादन। ठीक है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है जो आपके लिए जानना आवश्यक है और कई सारे एकेडमिक एवं कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में इससे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो आज हम जो है वो जो आपको पढ़ाएंगे वो होगा दुग्ध उत्पादन यानी मिल्क प्रोडक्शन। तो आइए इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं कि सबसे पहले जानते हैं कि मिल्क क्या होता है, कि दूध क्या है और मिल्क क्या है, ठीक है, और इसमें क्या-क्या कंपोजिशन है उसके। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सर्वप्रथम जानते हैं कि मिल्क क्या है, व्हाट इज़ मिल्क. मिल्क यानी दूध, ठीक है, जिसे हम कई नाम से जानते हैं। दूध कहते हैं, मिल्क कहते हैं, दुग्ध कहते हैं, पायस कहते हैं, क्षीर कहते हैं, कई नामों से हम लोकल भाषा में इसको जानते हैं, ठीक है। तो दूध जो है वो एक किसी भी, ठीक है, जो स्तनधारी जीव होते हैं उसकी मादा से स्रावित होने वाला, उनकी मेमोरी ग्लैंड से स्रावित होने वाला एक तरल पदार्थ है जिसमें पर्याप्त मात्रा में जल पाया जाता है, खनिज तत्व पाया जाता है, विटामिन्स पाए जाते हैं और प्रोटीन जो है वो पाए जाते हैं। ये जो है, जो मादा के बच्चे होते हैं उनको तुरंत ऊर्जा देने का काम करते हैं, ठीक है। जैसे वो पैदा होते हैं, ब्यात होने के पश्चात तुरंत उनको ऊर्जा देने का काम करते हैं और कई सारी बीमारियों से लड़ने के लिए उनके अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता को विकसित करने का काम जो है वो करते हैं। तो दूध जो है वो बहुत ही एक प्रकृति प्रदत्त, दूध एक प्रकृति प्रदत्त जो है वो प्रकृति जन्य जो है वो बहुत ही पौष्टिक आहार होता है जो मादाओं के बच्चों को ऊर्जा देने का काम, बीमारियों से लड़ने की क्षमता जो है वो देता है, ठीक है। आइए अन्य भाषाओं में भी इसकी हम परिभाषा को जानते हैं, ठीक है। तो स्वस्थ पालतू मादा पशुओं के जनन के लगभग पंद्रह दिन के पूर्व एक एवं पश्चात जो स्वच्छ एवं ताज़ा लैक्टियल क्षरण होता है उसे दूध कहते हैं। तो एक भाषा में ये भी कह सकते हैं कि जो मादाएं होती हैं, जो स्तनधारी मादाएं होती हैं, उनमें लैक्टेशन पीरियड से पंद्रह दिन के पहले और बाद तक जो है वो दूध का कंटिन्यू क्षरण जो होता है, एक प्रकार का तरल पदार्थ का क्षरण होता है उनके स्तन से, जिसे हम मिल्क के नाम से जानते हैं, ठीक है। अब इसमें बात करेंगे कि दूध में क्या पाया जाता है। तो दूध में जो है वो न्यूनतम तीन दशमलव पाँच परसेंट वसा यानी फैट और एट पॉइंट फाइव परसेंट जो है वो वसा रहित ठोस पदार्थ जिसे एस एन एफ कहते हैं, ठीक है, सॉलिड नॉट फैट, ठीक है, एस एन एफ यानी सॉलिड नॉट फैट जो है वो होते हैं। तो दूध के अंदर जो है वो थ्री पॉइंट फाइव से लेकर के एट पॉइंट फाइव परसेंट जो है फैट पाया जाता है और लगभग जो है वो सेवन टू एट परसेंट जो है वो सॉरी लगभग सेवन पॉइंट फाइव से एट पॉइंट फाइव तक जो है वो जो है सॉलिड not fat जो है वो टोटल सॉलिड मैटर जो है वो उपस्थित उसमें होता है, ठीक है। तो अलग अलग दूध के, जैसे गाय के दूध का जो फैट परसेंटेज है वो लगभग चार से साढ़े चार परसेंट तक होता है, साहिवाल में पाँच परसेंट तक भी होता है। और अन्य जो है वो जानवरों से भैंस में जो है वो जो फैट परसेंटेज है वो फाइव पॉइंट फाइव से लेकर के लगभग सिक्स पॉइंट फाइव तक जो है वो पाया जाता है, ठीक है। तो वो अलग अलग जो है वो नस्ल के ऊपर जो है वो होता है। और जनरली जो एस एन एफ होता है, सॉलिड नेट फैट होता है, वो एट पॉइंट फाइव परसेंट जो है वो seven to eight point five percent जो है वो पाया जाता है। इसके बाद दूध एल्वियोली, ठीक है, दूध के अंदर जो है एल्वियोली कोशिकाओं में रक्त कोशिकाओं के छन्ने से बनता है। जो दूध का निर्माण होता है तो दूध में ही जो रक्त कोशिकाएं होती हैं उसमें एल्वियोल कोशिकाएं भी, एल्वियोल ग्लैंड्स भी पाई जाती हैं, जिसके दूध की रक्तकाओं से, दूध से जो, जो, जो जानवर होता है वो जो भी, जो भी पोषक तत्व को जो भोजन लेता है उसके आहार से जो है वो, वो रक्त में जाता है। फिर रक्त में एल्वियोल कोशिकाएं होती हैं, एल्वियोल ग्लैंड्स होती हैं, जिससे दूध जो है वो क्षरित होकर के मेमोरी ग्लैंड्स में जो है वो जाता है, ठीक है। तो दूध का निर्माण कहीं ना कहीं रक्त की कोशिकाओं से ही होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से इसके छन्ने से, कोशिकाओं के छन्ने से इसका निर्माण होता है। और मिल्क let down, ठीक है, मिल्क let down दूध उतरना की क्रिया जो होती है वो अडर सिस्टर्न कोशिकाओं के द्वारा होती है। यानी जो अडर सिस्टर्न दूध का उतरना, मिल्क let down, ठीक है, स्तन में दूध का आना, वो जो क्रिया होती है वो किसके द्वारा होती है, वो सिस्टर्न कोशिकाओं के द्वारा होती है, ठीक है। एक चीज़ आप जानिए कि दूध कभी-कभी आपके मन में आता है कि दूध कैसे जो है वो, जो है उसके स्तन में कैसे आ जाता है, ठीक है, उनके टिट्स में कैसे आ जाता है, टिट्स में कैसे दूध आ जाता है। तो दूध में क्या होता है कि जो फीमेल्स होती हैं इनके मस्तिष्क में ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स होता है, वो सेक्रेट होता है। जैसे ही हम बच्चे को दूध को पिलाने के लिए छोड़ते हैं, जानवर के बच्चे को, जैसे हम हीफर जिसको बोलते हैं, ठीक है, जिसको बछिया बछवा जो भी कहते हैं, तो उसको जब हम छोड़ते हैं जानवर को दूध पिलाने के लिए मादा के पास, तो मादा का जैसे ही वो स्तन को टच करता है वैसे ही जो है वो उनकी जो गाय होती है, फीमेल्स होती हैं, उनकी मस्तिष्क से जो है ऑक्सीटोसिन हार्मोन सिक्रीट होता है। और ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स जो होता है वो दूध के क्षरण के लिए जिम्मेदार हार्मोन्स होता है। दूध को रक्त कोशिकाओं से अलग करने के लिए, दूध को स्तन में लाने के लिए जिम्मेदार रसायन जो है होता है। तो जब माताएं जो है जब उनके अंदर मातृत्व जागृत होता है, जैसे ही बच्चा जो है वो दौड़ करके दूध स्तन को छूता है और माता के अंदर जो है मातृत्व जागृत होता है, अपने बच्चे के प्रति प्रेम जागृत होता है, वैसे ही जो है वो इस ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स का क्षरण जो है वो मस्तिष्क होता है और रक्त कोशिकाओं के द्वारा जो है वो उनके मेमोरी ग्लैंड में आ जाता है और दूध जो है वो आ करके स्तन में इकट्ठा हो जाता है और दूध जो है वो निकलने लगता है, बच्चा उसको जो है वो पीने लगता है, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है वो दूध की को जो दूध का क्षरण जो है वो स्तन में होता है, ठीक है। दूध का उतरना जिसको हम क्या कहते हैं, मिल्क let down या दूध का उतरना क्रिया जो है वो कहते हैं। ये किसके द्वारा होती है, सिस्टर्न कोशिकाओं के द्वारा जो है वो होती है, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है वो इसको जानना आवश्यक है आपके लिए। तो ये ऑक्सीटोसिन हार्मोन पशुओं में दूध उतारने में मदद करता है। मैं पहले ही बता चुका हूँ कि ऑक्सीटोसिन हार्मोन जो होता है वो पशुओं को दूध उतारने में मदद करता है। आजकल आप देखते होंगे कि <clears throat> हम लोग कृत्रिम रूप से ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स का इंजेक्शन पशुओं को देते हैं, ठीक है, जो कि बैंड है, ठीक है, जिस पर रोक लगा दी है हमारी गवर्नमेंट ने, प्रोहिबिटेड है मेडिकल्स की वेटनरी तरफ से उसको उसका प्रोहिबिटेंस है, उस पर बैंड लगा हुआ है, तब भी हम गलत तरीके से मिसयूज करते हैं, हम ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स को पशुओं को लगा देते हैं। जब पशु किसी कारणवश दूध नहीं देता है तो हम ज़बरदस्ती जो है वो ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स का इंजेक्शन पशु को दे देते हैं और फिर उससे क्या होता है कि नसें बिल्कुल पशु की, गाय की, भैंस की नसें बिल्कुल ढीली हो जाती हैं और वो जो दूध होता है वो बिल्कुल क्षरित होकर के उनके स्तन में आकर के इकट्ठा हो जाता है। तो ये जो है वो बहुत पीड़ादायक होता है, पशुओं को बहुत पीड़ा पहुंचाता है, पशुओं की नस में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, पशुओं को पीड़ा पहुंचा करके हम दूध को स्रावित करते हैं। और कहीं ना कहीं जो है वो जो इस जो ये जो दूध स्रावित होता है, इस दूध को पीने से जो है मनुष्य में भी कई प्रकार की बीमारी हो जाती हैं, जैसे ग्लूकोमा या अन्य बीमारियां जो है वो मनुष्यों में हो जाती हैं। तो इस प्रकार से ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स द्वारा दिया गया जो मिल्क होता है वो पीने योग्य उतना अच्छा नहीं होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से इस पर रोक लगा दी गई है। पशुओं में कई प्रकार की जो है वो बीमारियां उत्पन्न हो रही हैं, पशुओं में कई प्रकार के जो है वो ये प्रकृति के लिए भी नुकसान कर रहा है हार्मोन, तो इसलिए इस पर बैन लगा दिया गया है, तो इसको जो है वो नहीं देना चाहिए। तो यही ऑक्सीटोसिन जो है वो नेचुरल रूप से उनके हार्मोन्स जो है वो उनके मस्तिष्क से सक्रिय होता है। जब मादा के अंदर मातृत्व जागृत होता है तो ये हार्मोन्स उनके दिमाग से सक्रिय होकर के स्तन में आके एकत्रित हो जाता है, जिससे दूध जो है वो स्रावित हो जाता है, ठीक है। इसके बाद दूध का संगठन की बात करेंगे। हम क्या करेंगे, दूध का संगठन। तो अभी तक हम जो है वो मिल्क के बारे में कहें, मिल्क के बारे में एक और जो है वो एक और इम्पॉर्टेंट जो है वो केमिस्ट्री भाषा में उसका डिफिनीशन है कि मिल्क को जो है वो केमिस्ट्री में क्या कहते हैं, रसायन विज्ञान की भाषा में पायस कहा जाता है। तो पायस ऐसे पदार्थ होते हैं जो दूध के, जो जल के साथ जो है वो कुछ द्रव मिले होते हैं, मतलब जल के साथ कुछ प्रोटीन का, कुछ विटामिन्स का और कुछ जो है वो प्रोटीन, विटामिन्स, खनिज तत्व का जो मिक्सचर होता है, ठीक है, उसको हम पायस के नाम से जानते हैं। तो दूध में भी क्या होता है कि दूध में भी जो है लगभग 85 परसेंट जो है वो जल पाया जाता है, तो 85 टू 92 परसेंट जल पाया जाता है। बाकी अन्य तत्व जो पाए जाते हैं उन सभी का मिल करके एक कंपोजिशन बनता है जिसे हम केमिस्ट्री की भाषा में पायस के नाम से जानते हैं। तो दूध क्या है? दूध एक प्रकार का पायस होता है, ठीक है। तो हम इसको बिल्कुल जो है वो केमिस्ट्री भाषा में पायस के नाम से भी जानते हैं। बिल्कुल अच्छे से आप जो है वो याद किए रहिएगा। कई सारे एग्जाम्स में आपसे पूछ लेता है दूध है, ठीक है, दूध है, तो कई सारे ऑप्शन दिए रहेंगे, उसमें पायस दिया रहेगा। तो केमिस्ट्री की भाषा में हम दूध को पायस के नाम से जानते हैं, ठीक है। अब आगे हम बात करेंगे कि what is the composition of milk. तो मिल्क का क्या संगठन होता है? तो दूध का संगठन, दूध का संगठन की बात करेंगे तो सबसे पहला जो होता है पानी, वाटर, ठीक है। दूध में सबसे पहला जो पदार्थ पाया जाता है, सबसे ज़्यादा मात्रा में जो पदार्थ पाया जाता है उसे जल कहते हैं, ठीक है। दूध में औसतन पानी की मात्रा जो होती है 80 टू 90 परसेंट पाई जाती है, ठीक है। 80 से 90 परसेंट के बीच में पानी जो है दूध में पाया जाता है। तो जब सबसे ज़्यादा जो दूध में, सबसे ज़्यादा जो दूध में पाया जाने वाला जो पदार्थ होता है वो होता है जल, ठीक है। 80 टू 90 परसेंट जो है वो ये जल जो है वो पाया जाता है। अलग अलग प्रकार के जानवरों में दूध के पानी की परसेंटेज जो है वो अलग अलग होता है। जैसे गाय का दूध पतला होता है, उसमें पानी की मात्रा ज़्यादा होती है। भैंस का दूध थोड़ा मोटा होता है तो उसमें पानी की मात्रा जो है थोड़ा कम होती है। अन्य जानवरों में भी ऐसे जो है वो होता है। तो वो मिल्क के अकॉर्डिंग होता है, प्रजाति के अनुसार जो है वो पानी कम ज़्यादा होता है। उसके बाद पशु की जाति में भेड़ के अनुसार, ठीक है, भेड़ में 80 परसेंट पानी पाया जाता है। गाय के दूध में कितना, 87 परसेंट। देखिए मैंने कहा था ना कि गाय के दूध में पानी का प्रतिशत सबसे ज़्यादा होता है। भैंस के प्रतिशत में eighty two point two zero percent, बकरी के दूध में 87 परसेंट जो है वो पानी जो है वो पाया जाता है, ठीक है। कई चीज़ों पर निर्भरता उनके खान पान का आधार पे ही <clears throat> उनका खान पान कैसा है क्या है, उसके आधार पे भी जल की मात्रा घटती बढ़ती रहती है। जनरली इतना परसेंट जो है वो पानी जो है वो पाया जाता है। तो गाय और भैंस के परसेंट में जो है, गाय के दूध में 80 परसेंट और <clears throat> सॉरी गाय के दूध में 87 परसेंट पाया जाता है और भैंस के दूध में 82 परसेंट पानी जो है वो पाया जाता है। इसके बाद फैट की बात करें, वसा, तो वसा जो होती है, वसा यानी फैट, फैट भी एक महत्वपूर्ण पदार्थ होता है जो काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है कि दूध में, ठीक है। तो दूध में किस रूप में वसा जो है वो पाई जाती है, आइए जानते हैं, ठीक है। तो वसा जो है वो दूध का सबसे ज़्यादा घटने बढ़ने वाला अवयव होता है। जो दूध का सबसे ज़्यादा फ्लक्चुएटेड कंपोनेंट होता है, सबसे ज़्यादा घटने बढ़ने वाला जो अवयव होता है वो होता है वसा। वसा जो है वो कई रूप में जो है वो मौजूद होती है, गोलिकाओं के रूप में या फिर तरल रूप में भी वसा जो है वो मौजूद होती है। वो टेम्परेचर के अकॉर्डिंग जो है वो वसा की मात्रा, वसा की जो है वो वसा का कंपोजिशन, वो सारी चीज़ें जो है वो डिपेंड करता है। तो यह दूध में जो है वो किस रूप में होती है, निलंबन यानी सस्पेंशन और गोलिकाओं के रूप में पाई जाती है। तो वसा जो होती है वो दूध में निलंबन के रूप में यानी सस्पेंशन, सस्पेंशन का मतलब होता है जो ऊपर तैरती हुई वसा जो है वो जो ऊपर तैरती हुई जो होती है उसे सस्पेंशन कहते हैं या निलंबन कहते हैं। और जो गोलिकाओं के रूप में ठंडी के दिनों में जब तापमान काफ़ी कम हो जाता है तो उस समय जो वसा के मॉलिक्यूल्स होते हैं, वसा के जो कण होते हैं, वो तापमान अधिक होने के पास जम जाते हैं और गोलिकाओं के रूप में जो है वो दूध में मौजूद होते हैं, ठीक है। तो फिर इनको हल्का गर्म करने पे फिर वो सस्पेंशन के रूप में मौजूद हो जाते हैं। तो वसा गोलिकाओं के रूप में कब होती है, ठंडी के दिनों में जब तापमान जो है वो कम होता है। तो दूध में वसा जो होती है वो निलंबन और गोलिकाओं के रूप में पाई जाती है। दूध का मूल्य जो निर्धारित होता है वो वसा के द्वारा किया जाता है, ठीक है। आप देसी भाषा में देखते होंगे कि जब आप दुधिया के पास या ठेकेदार के पास दूध को बेचने के लिए ले जाते हैं तो दुधिया वहाँ पर वसा की मात्रा को, ठीक है, वसा की मात्रा को, फैट परसेंटेज को जो है वो कई एनालाइजर के द्वारा जो है वो निकालता है। फिर फैट की मात्रा के अनुसार ही दूध का मूल्य जो है वो निर्धारित होता है। तो दूध का मूल्य किसके द्वारा निर्धारित किया जाता है, वसा प्रतिशत के अनुसार। दूध में उपस्थित वसा प्रतिशत के अनुसार ही दूध का मूल्य जो है वो निर्धारित किया जाता है। और भेड़ के दूध में जो औसतन सर्वाधिक वसा जो होती है वो 7.9 परसेंट पाई जाती है। यानी भेड़ के दूध में, भेड़ का दूध जो है वो काफ़ी वसा युक्त होता है, उसमें सबसे ज़्यादा seven point seven point nine percent वसा जो है वो पाई जाती है। एक ग्राम वसा के दहन से 9.3 कैलोरी किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है, ठीक है। एक ग्राम वसा का जो दहन होता है, एक ग्राम वसा के दहन से 9.3 किलो कैलोरी ऊर्जा जो है वो प्राप्त होती है। वसा में विटामिन ए डी ई के, ठीक है, वसा में वसा में देखिए घुलनशील जो विटामिन होती है वो होती है ए डी ई के, ठीक है, vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के।
एडक जिसको बोलते हैं, ये जो है प्रमुख रूप से पाई जाती है। तो फैट सोल्यूबल विटामिन कौन सी होती है? विटामिन ए डी ई के होती है, जो वसा में घुलनशील होती है और दूध में भी यही विटामिन जो है पाई जाती है। तथा वसा का अपेक्षित घनत्व जो होता है 0.93 होता है। एक क्वेश्चन यहाँ बन रहा है कि दूध में कौन सी विटामिन नहीं पाई जाती है? दूध में कौन सी वस विटामिन नहीं पाई जाती है? ठीक है, वो होती है विटामिन सी। दूध में विटामिन सी जो है वो नहीं पाई जाती है। ये ए डी ई के जो है विटामिन प्रमुख रूप से उपस्थित होती है। और दूसरा पॉइंट क्या है कि वसा का अपेक्षित घनत्व जो होता है वो 0.93 होता है। कितना होता है? 0.93 होता है। इसके बाद प्रोटीन की बात करेंगे तो प्रोटीन एक काफ़ी महत्वपूर्ण जो है वो अवयव होता है। ठीक है, प्रोटीन जो होता है वो काफ़ी महत्वपूर्ण अवयव होता है। प्रोटीन के बारे में बात की जाए तो औसतन प्रोटीन की मात्रा जो होती है गाय के दूध में 3.5 परसेंट होती है, भैंस के दूध में 3.6 परसेंट होती है और भेड़ के दूध में 3.5 परसेंट जो है वो पाई जाती है। तो प्रोटीन प्रोटीन एक काफ़ी महत्वपूर्ण अवयव होता है दूध के पदार्थ में और प्रोटीन जो है वो अलग अलग प्रकार के जानवरों में अलग अलग प्रजाति में अलग अलग प्रकार की पाई जाती है। जनरली देखा जाए तो गाय में 3.5, भैंस में 3.6 और भेड़ के दूध में 3.5 परसेंट पाई जाती है। और जो दूध प्रोटीन होती है मुख्य रूप से केसीन होती है टी परसेंट, एल्बुमिन और ग्लोबुलिन होती है। दूध में आपसे पूछा जाए कि दूध में पाई जाने वाली जो प्रोटीन होती है वो केसीन होती है। प्रमुख जो प्रोटीन होती है केसीन होती है और केसीन प्रोटीन के कारण ही दूध का जो रंग होता है, दूध का जो कलर होता है वो सफ़ेद होता है। दूध का रंग जो होता है वो सफ़ेद किसके कारण होता है? दूध में पाई जाने वाली केसीन प्रोटीन के कारण। केसीन प्रोटीन कारण दूध का रंग जो है वो जो है सफ़ेद होता है। अब कुछ लोग के मन में आ रहा होगा कुछ जानवर का दूध पीला भी होता है, देखे होंगे जनरली गाय का, ठीक है, गाय का दूध देखे होंगे, जैसे जर्सी की नस्ल है, ठीक है, हरियाणा की नस्ल है, इसका प्रमुख रूप से देखे होंगे दूध जो है वो पीला होता है, हल्का पीला उसमें होता है, वो होता है विटामिन ए की मात्रा, ठीक है, विटामिन ए की मात्रा जो होती है सबसे ज़्यादा जो है वो जो है जर्सी की नस्ल हरियाणा की नस्ल में पाई जाती है, तो इसी के कारण इनका दूध जो है वो पीला होता है। विटामिन ए प्रमुख रूप से कैरोटीन होता है, कैरोटीन के कारण ही जो है वो दूध का रंग जो है वो पीला होता है, ठीक है, तो विटामिन ए के कारण उसका रंग जो है वो हल्का पीला होता है और केसीन के कारण जो है वो दूध का रंग जो है वो सफ़ेद होता है। केसीन प्रोटीन कितनी पाई जाती है? 80 परसेंट पाई जाती है। इसके अलावा अन्य प्रोटीन भी होती हैं जैसे एल्बुमिन एवं ग्लोबुलिन, ये भी प्रोटीन दूध में जो है वो प्रमुख रूप से पाई जाती हैं। तो आगे बात करेंगे कि दूध में 0.5 परसेंट तक नाइट्रोजन की मात्रा विद्यमान रहती है। कुछ परसेंट नाइट्रोजन भी होता है, कितने परसेंट होता है? Zero five point percent, zero point five percent जो है वो नाइट्रोजन भी विद्यमान रहता है। दूध में प्रोटीन पायस कोलाइड्स के रूप में पाई जाती है। तो पायस के बारे में पहला भी बताया था, तो जो घुलनशील रूप में पानी में मौजूद होता है उसे पायस कहते हैं। तो पायस के रूप में प्रोटीन जो होती है वो पायस के रूप में जो है वो दूध में पाई जाती है, यानी घुलन रूप, घुलनशील रूप में जो है वो मौजूद होती है। और दूध प्रोटीन का निर्धारण जो है वो जेल्डाल विधि एवं पाइनस विधि के द्वारा किया जाता है। दूध में जो प्रोटीन का निर्धारण होता है वो किस विधि के द्वारा किया जाता है? जेल्डाल विधि और पाइनस विधि के द्वारा, पाइनस विधि के द्वारा जो है वो इसका प्रोटीन का निर्धारण जो है वो किया जाता है। इसके बाद लैक्टोज, लैक्टोज की बात करें तो जो दुग्ध शर्करा होती है उसे हम लैक्टोज कहते हैं। दुग्ध शर्करा को क्या कहते हैं? लैक्टोज के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो दुग्ध शर्करा को किस नाम से जानते हैं? लैक्टोज के नाम से जानते हैं। तो दुग्ध शर्करा ही, दुग्ध के लैक्टोज के कारण ही दूध का जो स्वाद होता है वो मीठा होता है। कभी आपसे पूछा जाए कि दूध में पाई जाने वाली शर्करा का क्या नाम है, तो बिल्कुल आप जानेंगे लैक्टोज, ठीक है। दूध में पाई जाने वाली जो शर्करा है वो क्या है? लैक्टोज है। इसी कारण दूध का जो स्वाद होता है वो मीठा होता है। तो लैक्टोज दूध का मुख्य कार्बोहाइड्रेट है। लैक्टोज कारण दूध जो है वो मीठा होता है। तो जो कार्बोहाइड्रेट्स है वो किस रूप में मौजूद होता है? लैक्टोज शर्करा के रूप में जो है वो मौजूद होता है। दुग्धम यानी lactose, glucose plus lactose, glucose plus galactose बराबर लैक्टोज, ठीक है। ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज से बनी जो है वो डाइसैकेराइड शर्करा जो है वो कहलाती है। दूध के मुख्य शर्करा दुग्धम लैक्टोज कहलाती है और दूध में दुग्धम घोल यानी सोल्यूशन के रूप में जो है वो पाई जाती है। तो लैक्टोज किस रूप में मौजूद होती है? एक प्रकार सोल्यूशन के रूप में जो है वो यानी घोल के रूप में जो है वो दूध में मौजूद होती है। और लैक्टोज यानी दूध शर्करा दूध में सबसे कम घटने बढ़ने वाला अवयव होता है। यानी दुग्ध शर्करा जो होती है दूध में सबसे कम बढ़ने घटने वाला अवयव होता है। यानी जो लैक्टोज होती है उसकी मात्रा जो है वो बहुत कम ही बढ़ती घटती है, लगभग एक समान ही जो है वो रहती है। पानी की मात्रा, वसा की मात्रा दूध में बढ़ घट जाती है, लेकिन लैक्टोज की मात्रा जो है वो स्थिर रहती है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये भी जानना आवश्यक है। परंतु दूध में अस्थिर होती है क्योंकि जीवाणु इसे किण्वित कर लैक्टिक अम्ल में बदल देते हैं। फिर जो दूध होता है, ठीक है, तो जब बाहर दूध होता है तो बाहर जो दूध के, ये तो माँ के स्तन में लैक्टोज शर्करा परिवर्तित नहीं होती है, इसकी मात्रा कम ज़्यादा नहीं होती है। लेकिन जब दूध को हम बाहर निकाल लेते हैं तो बाहर इसकी मात्रा जो है वो घट बढ़ जाती है। कैसे घट बढ़ जाती है? क्योंकि दूध में कई सारे जो है वो फर्मेंटिंग बैक्टीरिया जब हम उसको बाहर निकालते हैं तो कई सारे बैक्टीरिया उसके टच में, वातावरण में कई सारे बैक्टीरिया मौजूद होते हैं जो दूध में पड़ जाते हैं और फिर जो है वो बैक्टीरिया जो है वो लैक्टोज की शर्करा को डिक्रीज कर देते हैं, किण्वित कर देते हैं, फर्मेंटेड कर देते हैं, जिससे दूध किसमें कन्वर्ट हो जाता है? लैक्टिक एसिड में। शर्करा जो लैक्टोज होती है वो लैक्टिक एसिड में, लैक्टिक अम्ल में जो है वो परिवर्तित हो जाती है, जिससे दूध क्या होता है, फट जाता है, दूध से जो है वो मट्ठा बन जाता है, दही बन जाता है, ठीक है। तो दूध से जब मट्ठा दही बन जाता है तो जो लैक्टोज शर्करा होती है वो लैक्टिक अम्ल में परिवर्तित होने की वजह से होता है। इसीलिए जो है जनरली मट्ठा और दूध का जो, जब मक्खन दही का जो, जो स्वाद होता है वो हल्का खट्टा होता है। वो किस कारण से होता है? लैक्टोज शर्करा जो है वो जब दो लैक्टिक शर्करा में, लैक्टिक अम्ल में जो है वो विघटित हो जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है वो होती है। इस क्रिया को करने के लिए कौन सा बैक्टीरिया बैक्टीरिया जिम्मेदार होता है? लैक्टोकॉकस। लैक्टोकॉकस बैक्टीरिया इसको, इस क्रिया को करता है, लैक्टोज को लैक्टिक एसिड में परिवर्तित जो है वो करता है। तो बिल्कुल इसको जानना आवश्यक था। आइए आगे डिस्कशन करेंगे। एक ग्राम लैक्टोज के दहन से, ठीक है, एक ग्राम लैक्टोज के दहन से चार किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। एक ग्राम लैक्टोज के दहन से कितना ऊर्जा प्राप्त होती है? चार किलो कैलोरी ऊर्जा जो है वो प्राप्त होती है। सामान्य गाय के दूध में लैक्टोज की मात्रा 4.9% एवं भैंस के दूध में 5.4%, मानव के दूध में 6.9% जो है वो पाई जाती है, ठीक है। तो लैक्टोज की जो मात्रा होती है गाय के दूध में 4.9%, भैंस के दूध में 5.4%, मानव के दूध में 6.9% जो है वो पाई जाती है। तो लैक्टोज की मात्रा सबसे अधिक जो होती है वो मानव के दूध में जो है वो पाई जाती है, ठीक है। इसके बाद शाहीवाल नस्ल की जो गाय होती है उसके दूध में लैक्टोज की मात्रा 5.0% पाई जाती है। यानी गाय की नस्ल साहीवाल में जो है 5.0% तक जो है वो ये वसा जो है वो पाई जाती है। इसीलिए जो है वो शाहीवाल गाय का दूध जो है वो मीठा होता है, ठीक है। लैक्टोज की मात्रा सबसे अधिक जो है वो शाहीवाल गाय की जो नस्ल होती है उसमें पाई जाती है और इसी कारण उसका दूध जो है वो मीठा होता है, ठीक है। तो ये थी लैक्टोज की बात। आगे मिनरल्स की बात करेंगे, खनिज लवण की बात करेंगे दूध में। तो मिनरल जो है वो इसे मुख्य रूप से कैल्शियम एवं फास्फोरस पाया जाता है, ठीक है। दूध में जो है वो मुख्य रूप से क्या पाया जाता है, कौन सा खनिज तत्व होता है? कैल्शियम की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है, उसके बाद फास्फोरस की मात्रा होती है। दूध में जो है वो कौन सा खनिज तत्व नहीं पाया जाता है और मुख्य आयरन नहीं पाया जाता है, ठीक है, एफई, ठीक है, एफई यानी आयरन जो है वो दूध में मौजूद नहीं होता है, आयरन जो है वो दूध से नहीं प्राप्त होता है, ठीक है।
तो और बाकी अन्य तत्व जो है वो सूक्ष्म मात्रा में, कम मात्रा में सारे तत्व मुख्य से उपस्थित होते हैं, क्योंकि दूध को कहा जाता है कि दूध एक व्यक्ति अगर दूध पी रहा है और कोई भी पदार्थ को नहीं खा रहा है, कोई भोजन नहीं ले रहा है, तब भी उसके अंदर जो है वो सारे आवश्यक तत्वों की पूर्ति जो है हो जाती है, लेकिन आयरन तत्व की कमी रहती है और विटामिन सी की कमी रहती है, ठीक है। तो दूध एक सुपाच्य टोटल जो है वो डाइजेस्टेबल न्यूट्रिएंट होता है। इनकी मात्रा दूध में एक दशमलव जीरो परसेंट होती है और कम इससे कम पाई जाती है। दूध में खनिज लवण घोल सोल्यूशन के रूप में पाए जाते हैं। तो जो दूध में खनिज तत्व होते हैं वो किस रूप में होते हैं? घोल के रूप में जो है वो मौजूद होते हैं। दूध में लोहा तत्व की कमी होती है, ठीक है। अभी मैं बताया था आपको कि दूध में किस तत्व की कमी होती है, लोहा यानी यफी, ठीक है, लोहा या आयरन जिसको कहते हैं। दूध में आयरन, लोहा या एफी की कमी जो है वो पाई जाती है। फिर बात करेंगे विटामिन्स की। विटामिन्स जो है वो तो दूध में दोनों प्रकार के विटामिन्स वसा विलय, फैट सोलूबल यानी ए डी ई के एवं जल विलेय water soluble vitamin B C जो है सी तो नहीं पाया जाता है, ये गलत है यहाँ पर, ठीक है। तो दूध रूप में, दूध में जो है प्रमुख रूप से विटामिन वो जो फैट सोलूबल विटामिन एडेक ए डी ई के और वाटर सोलूबल में विटामिन बी केवल पाया जाता है, विटामिन सी दूध में मौजूद नहीं होता है, ठीक है। आगे बात करेंगे दूध का जो विटामिन सी कमज़ोर साधन है, तो विटामिन सी जो है वो नहीं पाया जाता है, ये हम कह सकते हैं। तो दूध में प्रमुख रूप से जो है वो फैट सोलूबल और वाटर सोलूबल विटामिन पाए जाते हैं। वाटर सोलूबल में मुख्य रूप से विटामिन बी ही पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। तो विटामिन का भी अच्छा स्रोत है। इसके बाद भौतिक गुण की बात करें, फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करें, दूध की फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करें, फिजिकल दूध की फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करें तो दूध का जो रंग होता है वो क्या होता है, सफ़ेद होता है। किसके कारण होता है? केशीन प्रोटीन के कारण जो है वो दूध का रंग जो है वो सफ़ेद होता है, जो कि दूध में 80 प्रतिशत मात्रा जो है वो पाई जाती है। इसके बाद गाय के दूध का हल्का पीला रंग कैरोटीन के कारण होता है, जो क्या होता है, विटामिन ए होता है, ठीक है। इसके बाद इसकी अधिकता के कारण होता है। दूध का जो पीएच होता है वो 6.4 से 6.7 होता है। बिल्कुल याद रखिएगा, दूध का जो पीएच होता है 6.4 से 6.7 होता है, ठीक है। तो ये हम कह सकते हैं कि दूध हल्का क्या होता है, अम्लीय होता है, ठीक है। सात से सात से अगर अधिक पीएच है, सॉरी सात से कम है तो अम्लीय, सात से अधिक है तो, तो क्षारीय, ठीक है। तो इस प्रकार से दूध का जो पीएच होता है वो 6.4 से 6.7 जो है वो होता है। दूध का दूध का उबाल बिंदु बॉइलिंग जो पॉइंट होता है वो 101 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। कितना होता है? 101 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। और हिमांक बिंदु जो है वो फ्रीजिंग पॉइंट जो है वो 0.53 से 0.55 तथा दूध का आपेक्षिक घनत्व जो होता है वो 1.08 से 1.032 जो है वो होता है। और ताज़े दूध की जो अम्लता होती है वो 0.12 से 0.50 परसेंट होती है। तो बिल्कुल ये पॉइंट्स आप बिल्कुल अच्छे से रिमेंबर करेंगे कि दूध का पीएच क्या होता है, दूध की जो उबाल बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, दूध का फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है, दूध की आपेक्षिक घनत्व क्या होता है और उसकी एसिडिटी कितनी होती है। तो बिल्कुल इसको अच्छे से नोट कर लेंगे कहीं ना कहीं। और दूध का जो गाढ़ापन होता है, जिसको हम विस्कोसिटी बोलते हैं, वो होती है 1.5 टू 2.0 सेंटीपाइज होती है, ठीक है। तो इसकी विस्कोसिटी जो है वो 1.5 टू 2.0 सेंटीपाइज जो है वो होती है। इसके बाद दूध के संगठन को प्रभावित करने वाले कई कारक होते हैं, जैसे पशु की नस्ल, पशु का आहार, पशु की जाति, ठीक है, पशु की जाति, ब्यात की अवस्था, ऋतु परिवर्तन, पशु की आयु तथा पशु का स्वास्थ्य, ठीक है। तो दूध बात की जाए कि दूध के उत्पादन को, दूध के संगठन को, दूध के कंपोजिशन को और दूध के उत्पादन को कई सारे फैक्टर जो होते हैं वो प्रभावित प्रमुख रूप से करते हैं। कौन कौन से? जैसे पशु की नस्ल, ठीक है, पशु की नस्ल कैसी है ये भी मिल्क प्रोडक्शन को प्रभावित करती है, ठीक है। कुछ अच्छी नस्ल होती हैं, कुछ कम दूध उत्पादन वाली होती हैं, तो दूध की नस्ल भी उत्पादन पर प्रभाव जो है वो डालती हैं। उसके बाद पशु का आहार कैसा है, ठीक है, पशु को जो हम आहार खिलाते हैं उसमें जो है दुग्ध देने वो उसके पोषक तत्व की मात्रा कितनी है, उसमें हम प्रोटीन, उसको प्रोटीन की मात्रा कितनी अच्छी दे रहे हैं, हाँ कितनी अच्छी उसको हम जो है वो टोटल डाइजेस्टेबल न्यूट्रिएंट दे रहे हैं, हरे चारे कितनी मात्रा में उसको खिला रहे हैं, खलियाँ कितनी दे रहे हैं, ठीक है। तो सुपोच्य पात्र, सुपोच्य सुपाच्य पदार्थ जो है वो डाइजेस्टिबल फैक्टर, अच्छा आहार हम कितना दे रहे हैं, पशु को संतुलित भोजन कितना दे रहे हैं, ये सभी जो है वो डिपेंड करता है मिल्क प्रोडक्शन के ऊपर। तो अच्छा खिलाएंगे तो अच्छा दूध उत्पादन मिलेगा, ठीक है। तो इसका भी प्रभाव पड़ता है दूध उत्पादन पे। पशु की नस्ल कैसी, पशु की जात कैसी है, ठीक है, उसकी जाति कैसी, स्पीसीज कैसी है, ये भी हम पे डिपेंड करता है। उसके बाद ब्याज की अवस्था कितनी है, लैक्टेशन पीरियड जो है वो कितनी बार का है। जैसे लैक्टेशन, कम लैक्टेशन पीरियड में शुरुआत में पशु दूध उत्पादन कम देता है, फिर दूसरे तीसरे चौथे में काफ़ी अच्छा दूध उत्पादन देता है, फिर काफ़ी चौथे पाँचवें पाँचवें के बाद जो लैक्टेशन पीरियड होता है उसमें दूध उत्पादन निरंतर कम होता जाता है। तो ब्याज के ऊपर भी जो है वो दूध का प्रभाव जो है वो पड़ता है। इसके बाद ऋतु परिवर्तन, ऋतु परिवर्तन का भी प्रभाव पड़ता है। अधिक गर्मियों में पशु दूध देना कम कर देते हैं, अधिक ठंडी जब होती है पड़ने लगती है तब दुग्ध उत्पादन जो है वो कम हो जाता है। तो मौसम का भी प्रभाव पड़ता है दुग्ध उत्पादन पे। पशु की आयु तथा पशु का स्वास्थ्य, ठीक है, आयु कितनी है, अगर अधिक आयु का पशु हो गया है, बुढ़ा हो गया है, तो उसका दूध उत्पादन जो है वो कम हो जाता है। और दूसरी चीज़ है उसके स्वास्थ्य कैसा है, पशु बीमार है, पशु में कई प्रकार के पोषक तत्वों की कमी है, ठीक है, उसमें खनिज तत्व की कमी है, कई सारी बीमारियों से ग्रसित है, तो पशु में दुग्ध उत्पादन जाहिर सी बात है कम हो जाएगा। तो ये सब चीज़ें जो होती हैं, कई सारे फैक्टर जो होते हैं वो दुग्ध उत्पादन पर प्रभाव जो है वो डालते हैं। इसके बाद आगे बात करेंगे कि दूध मिल्क प्रोसेसिंग क्या होता है, ठीक है। तो ये था, मैंने दूध के बारे में आपको बताया था। इसके बाद मिल्क प्रोसेसिंग की बात करेंगे कि दूध को कैसे हम प्रोसेस करते हैं। प्रोसेसिंग का सीधा सीधा मतलब होता है कि दूध को अधिक दिनों तक कैसे हम रख सकते हैं, उसके संरक्षण की बात करते हैं, ठीक है। अधिक से अधिक समय तक कैसे हम दूध को रख सकते हैं, तो उससे डिपेंड करता है कि उसकी हम कैसे उसकी प्रोसेसिंग करें, कैसे उसको हम प्रिजर्वेट करें कि अधिक अधिक से अधिक दिनों तक हम उसको रख सकें, ठीक है। तो पाश्चरीकरण की बात करेंगे तो दूध में एक क्रिया होती है पाश्चरीकरण, जिसको हम पाश्चराइजेशन बोलते हैं या निरोगन करना भी बोलते हैं, ठीक है। पाश्चराइजेशन या निरोगन करना जो है वो बोलते हैं। तो ये जो है वो इसकी जो पाश्चराइजेशन क्रिया की जो उत्पत्ति थी, थी लुइस पाश्चर ने की थी, ठीक है। पाश्चराइजेशन या फिर निरोगीकरण की जो खोज की थी, जिसके फादर कहे जाते हैं, वो थे लुइस पाश्चर, ठीक है। लुइस पाश्चर ने इस क्रिया को खोजा था। और पाश्चरीकरण में क्या होता है कि दूध के 99% जो है वो जीवाणु नष्ट हो जाते हैं, परंतु जीवाणु के बीज जो होते हैं स्पोर्स जो है वो जीवित रहते हैं। तो लगभग 99% जो इसके जीवाणु बैक्टीरिया होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं, लेकिन इसके जो बैक्टीरिया के सूक्ष्म स्पोर्स होते हैं वो जीवित रहते हैं। और अगर स्पोर्स बच गए तो स्पोर्स फिर से जो है वो जर्मिनेट करके और मेटिंग करके फिर से वो कई सारे बीजाणुओं को बना लेते हैं और फिर इनकी संख्या जो है वो बढ़ जाती है। तो इस प्रकार से टोटल 100% स्टरलाइजेशन नहीं होता है। अब इस क्रिया में दूध को एक निश्चित तापमान पर रख करके उसमें उपस्थित हानिकारक हार्मफुल जीवाणुओं को निष्क्रिय कर दिया जाता है, ठीक है। तो उसमें हार्मफुल जो जीवाणु होते हैं उनको जो है क्या किया जाता है, नष्ट किया जाता है, निष्क्रिय कर दिया जाता है, जिससे दूध में किण्वन की क्रिया नहीं होती है और लंबे समय में दूध जो है वो सुरक्षित बना रहता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, दूध के जो जीवाणु होते हैं उनको 99% जीवाणुओं को नष्ट किया जाता है और जो है अलग-अलग तापमान पे रखा करके, और फिर इससे क्या होता है कि दूध वो अधिक समय तक उसको हम प्रिजर्वेट रख सकते हैं, ठीक है। दूध जल्दी नष्ट नहीं होता है। इसकी विधियां जो होती हैं वो कई विधियां होती हैं। निम्न ताप लंबे समय के लिए, लो टेम्परेचर और long time, low temperature long time जिसको कहते हैं L T L T, low temperature long time, निम्न तापमान लंबे समय के लिए। इसे धारण विधि या होल्डिंग मेथड भी कहते हैं।
इस विधि में दूध को 62.8 डिग्री सेंटीग्रेड 145 परसेंट तापमान पर 30 मिनट तक गर्म करके तुरंत ठंडा जो है वो किया जाता है। तो जो L T L T method होता है L T L T method में दूध को जो है वो 62.8 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करते हैं और इसके बाद जो है उसे ठंडा कर दिया जाता है। और एक होता है उच्च तापमान अल्पकालीन विधि, ठीक है, एस टी एस आई भी, ठीक है, S T S T method इसको कहते हैं, हाई टेम्परेचर स्लो मेथड। तो इस विधि के सतत कॉन्टिन्यूस विधि भी कहते हैं। इस विधि में दूध को 72 point degree centigrade, 72 degree centigrade या 160 डिग्री फ़ारेनहाइट तापमान पर 15 सेकंड तक गर्म करके ठंडा किया जाता है। तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण विधि होती है। और इसके बाद अल्ट्रा हाई तापमान, अल्ट्रा हाई ताप इसी तरह U S T, U S T temperature क्या होता है, इस विधि में दूध को 135 से एक सौ उनचास डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर 1 से 5 सेकंड तक गर्म करने के बाद तुरंत उसे जो है वो 10 डिग्री तापमान पर ठंडा करते हैं। तो इससे क्या होते हैं कि बैक्टीरिया सर्वाइव नहीं कर पाते हैं और बैक्टीरिया जो है वो डेथ हो जाती है। पहले उनको हाई टेम्परेचर पर गर्म किया जाता है, फिर अचानक लो टेम्परेचर पर ठंडा कर दिया जाता है। इससे क्या होता है कि बैक्टीरिया सर्वाइव नहीं कर पाते हैं और वो मर जाते हैं, जिससे हमारा दूध जो है वो स्टरलाइज हो जाता है और वो काफ़ी समय तक जो है वो प्रिजर्वेट रह सकता है, ठीक है। इसके बाद तो ये थे आपके जो है वो दूध को पाश्चराइजेशन मेथड थे। इसके बाद निर्जमीकरण होता है। दूसरा मेथड जो है निर्जमीकरण या स्टरलाइजेशन कहते हैं, इसे जीवाणु रहित करना भी कहा जाता है। तो इस विधि का प्रमुख उद्देश्य दूध में उपस्थित सभी हानिकारक एवं लाभदायक जीवाणु को नष्ट करना है। इस विधि में दूध को 100 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर 30 मिनट तक गर्म करके ठंडा करते हैं और यह क्रिया करने के बाद दूध का दही नहीं बनता है, जिसे हम किण्वन कहते हैं। इसके बाद जो है वो, तो इसमें क्या होता है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर दो दूध को 30 मिनट के लिए गर्म करके ठंडा करते हैं और दूध के जो है वो सारे बैक्टीरिया इसमें मर जाते हैं और बैक्टीरिया जब ख़त्म हो जाते हैं तो दूध का फर्मेंटेशन बिल्कुल रुक जाता है और दूध से दही का निर्माण जल्दी नहीं हो पाता है और दूध काफ़ी दिनों तक संरक्षित जो है वो रह पाता है, ठीक है। इसके बाद चिलिंग विधि होती है, दूध का शीतलन। तो चिलिंग मेथड में क्या होता है कि दूध को 4 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर दूरस्थ गांव डिग्री थोड़े समय के लिए 10 से 12 घंटे के लिए संग्रहित करना जो है वो चिलिंग कहलाता है। तो आप जानते होंगे कि चिलिंग में क्या करते हैं कि लगभग 2 से 4 डिग्री टेम्परेचर पे दूध को ठंडा किया जाता है, जिससे उनको परिवहन करने में आसानी हो, ठीक है। आप देखते होंगे कि गांव से जो है वो दूध को इकट्ठा किया जाता है, फिर उनको शहरों तक ले जाया जाता है, ठीक है, बड़े-बड़े शहरों तक ले जाया जाता है, जिसकी दूरी 5 से 600 किलोमीटर तक होती है। तो वहाँ तक ले जाने के लिए दूधों को चिलर के माध्यम से शीतलन विधि के द्वारा जो है वो 2 से 4 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर ठंडा किया जाता है और फिर उनको जो है एयर कंडीशनर जो टैंकर होते हैं, टैंकर में भरा जाता है, जहाँ तापमान में गिरावट बहुत कम आती है, तब दूध को एक स्थान से दूसरे स्थान के लिए गाँव से शहरों तक ले जाने, ले जाया जाता है, जिससे दूध जो है वो दूध फटता नहीं है और दूध जो है बिल्कुल सुरक्षित जो है वो बना रहता है। तो इस विधि को हम चिलिंग या अवशीतलन नाम से जो है वो जानते हैं, ठीक है। इसमें जनरली दो से चार डिग्री टेम्परेचर पर जो है वो दूध को जो है वो ठंडा किया जाता है, जिससे इसको ले जाया जा सके। इसके बाद होमोजेनाइजेशन, दूध का समांगीकरण, ठीक है। होमोजेनाइजेशन क्या होता है कि इस क्रिया में दूध की वसा गोलिकाओं को छोटे-छोटे कणों में विभाजित कर दिया जाता है ताकि दूध के ऊपर क्रीम वसा की परत एकत्रित ना हो तथा वसा दूध में समान रूप से उपस्थित हो। तो होमोजेनाइजेशन मैं सीधी भाषा में समझाना चाहूँगा कि समांगीकरण, समांगीकरण में एक समान, ठीक है। तो होता क्या है कि दूध में जो वसा उपस्थित होती है वो कहीं पर ज़्यादा हो जाती है, कहीं पर कम हो जाती है, किसी भाग में कम हो जाती है, किसी में ज़्यादा हो जाती है। तो फिर दूध की जो सैंपलिंग की जाती है, दूध का जो रेट निकाला जाता है वो वसा से ही ज्ञात किया जाता है। कहीं पर ज़्यादा हो जाएगी वसा तो उसका रेट ज़्यादा हो जाएगा, कहीं पर कम है तो दूध में वसा को ये होमोजेनाइज़र होता है, उसकी मदद से दूध को जो है फ़िल्टर किया जाता है, दूध में मथा जाता है, जिससे दूध की जो वसा होती है वो छोटी-छोटी जो गोलिकाओं के रूप में मौजूद होती है वो बिल्कुल जो है सस्पेंशन के रूप में टूट जाती है और पूरे उसके मॉलिक्यूल पूरे दूध में फैल जाते हैं, जिसके दूध की सैंपलिंग करने में जो है वो सैंपलिंग करने में लिए है वो आसानी रहती है, ठीक है। तो दूध की गोलिकाओं को छोटे-छोटे रूप में तोड़ना जो है वो वो साम, दूध का समांगीकरण या होमोजेनाइजेशन जो है वो कहलाता है, ठीक है। तो दूध की जो गोलिकाएं वसा जो एकत्रित हो जाती है एक स्थान पे, उसको पूरे दूध में बांटना, छोटी-छोटी गोलिकाओं के रूप में उनके कणों को अलग-अलग करना ही समांगीकरण की क्रिया जो है वो कहलाती है, ठीक है। इससे दूध को, दूध की सैंपलिंग करने में, दूध का रेट निकालने में वो आसानी होती है, ठीक है। तो ये क्रिया प्रमुख रूप से दूध में जो है वो की जाती है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट और थे, कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट थे जो मैं और आपको बताना चाहूँगा, ठीक है। आप जो है जानते हैं कि भारत जो है वो दुग्ध उत्पादन में प्रथम है, ठीक है। इंडिया की जो रैंक है वो मिल्क प्रोडक्शन में क्या है, फर्स्ट है, ठीक है। Rank of India, rank of India, India in milk production, milk production क्या है, फर्स्ट रैंक है, ठीक है। इंडिया क्या रैंक है, फर्स्ट है। इंडिया जो है टोटल उनका जो है लगभग seventy five percent to seventy percent, ठीक है। तो पूरे वर्ल्ड का जो है वो चौबीस दशमलव बहत्तर परसेंट जो मिल्क है वो इंडिया जो है जो है वो प्रोड्यूस होता है, ठीक है। भारत का जो है वो दुग्ध उत्पादन में प्रथम स्थान है। और भारत में कौन सा ऐसा राज्य है जिसका दुग्ध उत्पादन में प्रथम स्थान है, तो उत्तर प्रदेश, ठीक है। उत्तर प्रदेश जो है वो यूपी यानी उत्तर प्रदेश का जो है वो फर्स्ट रैंक है, first rank of milk production, milk production. तो जो उत्तर प्रदेश है, ठीक है, हमारा यूपी है, वो दुग्ध के उत्पादन में प्रथम स्थान जो है वो रखता है, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे लगभग पंद्रह दशमलव परसेंट, ठीक है, पंद्रह परसेंट जो है वो टोटल इंडिया का जो है मिल्क प्रोडक्शन जो करता है वो है यूपी। तो उत्तर प्रदेश प्रथम है, उसके बाद है आपका राजस्थान, उसके बाद मध्य प्रदेश, गुजरात, आंध्र प्रदेश, ये प्रमुख रूप से दूध का उत्पादन जो है वो करने में अग्रणी राज्य हैं। उसके बाद बात करेंगे कि हम मिल्क डे कब मनाते हैं। तो भारत में जो मिल्क डे है वो चौदह सॉरी छब्बीस नवंबर को मनाया जाता है, ठीक है। मिल्क डे कब मनाते हैं? मिल्क डे कब मनाया जाता है? आपको 26 नवंबर को मनाया जाता है। 26 नवंबर को क्या है? 26 नवंबर को डॉक्टर वर्गीस कुरियन थे, जिसको आप सभी जानते होंगे, जो कि फादर ऑफ वाइट रिवॉल्यूशन कहे जाते हैं, ठीक है, सफ़ेद क्रांति यानी दुग्ध उत्पादन के जन्मदाता कहे जाते हैं, जिनको क्या कहते हैं? डॉक्टर वर्गीस कुरियन, ठीक है। तो उन्हीं का जो जन्म दिवस था 26 नवंबर 1921 को वो पैदा हुए थे। तो उन्होंने दूध के उत्पादन में बहुत सारे महत्वपूर्ण कार्य किए। दूध की कई सारे जो है वो गाय और भैंसों की नस्लों को उत्पादन करने में, ठीक है, विदेशी नस्लों को भारत में लाया और भारत की नस्लों से क्रॉस करा के क्रॉस ब्रीड संकर नस्लों को तैयार किया और उन्नतशील प्रजातियों को विकसित किया उन्होंने, और दुग्ध उत्पादन के, के बारे में क्रांति ला दी, जिससे दुग्ध उत्पादन में बहुत तेज़ी से वृद्धि हुई भारत में और भारत सबसे अग्रणी देश जो है बन सका। इसीलिए जो कुरियन साहब थे, डॉक्टर वर्गीस कुरियन थे, इन्हें हम सफ़ेद क्रांति के जन्मदाता के नाम से जानते हैं और इन्हीं के जन्म दिवस 26 नवंबर 2021 को हम, सॉरी 26 नवंबर जो है वो 26 नवंबर को हम दुग्ध दिवस के रूप में, मिल्क डे के रूप में जो है वो मनाते हैं। इनका जन्म कब हुआ था? इनका जन्म 26 नवंबर 1921 ईस्वी को हुआ था। और मृत्यु कब हुई थी? मृत्यु इनकी जो है वो 12 सितंबर 2012 को इनकी मृत्यु हुई थी, ठीक है। तो इसके बाद जो है कुरियन साहब को F A O food of food and agriculture organisation के द्वारा विश्व खाद्य पुरस्कार से जो है वो सम्मानित किया गया था, जो कि एक कृषि का सबसे बड़ा पुरस्कार होता है इनके कार्य के लिए। और जो अमूल डेयरी के संस्थापक भी ये कहे जाते हैं, गुजरात में जो अमूल डेयरी है वो इन्हीं की है, इन्हीं के नाम, ये पहले फर्स्ट चेयरमैन थे अमूल डेयरी की, जो कि आनंद गुजरात में स्थित है। तो हम 26 नवंबर को जो है वो मिल्क डे के नाम से जो है वो मनाते हैं, ठीक है। इन्हें हम फादर ऑफ वाइट रिवॉल्यूशन के नाम से जानते हैं, ठीक है। भारत के जो है वो सफ़ेद क्रांति के जन्मदाता के नाम से भी डॉक्टर वर्गीस कुरियन को जो है वो जाना जाता है। तो ये कई सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट थे जो मैंने आपको मिल्क के संबंधित बताया, तो बिल्कुल अच्छे से याद करिएगा इसको। तो आज की क्लास में स्टूडेंट बस इतना ही।
नेक्स्ट टॉपिक नए क्लास में हम फिर आपसे मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।